वेलकुम डिट चैनल गाइस आज मैं आपके लाए हूँ अफोर्ड़ रेंज ओफ स्कूरिटी कैमराज दोबारा आगे हैं हम चुतन्य भाई पे एलिकॉम इंटरप्राइज पे आगे आपको दिखाते हैं हम पूरी वीडियो प्लीज सब्सक्राइब दा चैनल विकाज वीड सब्सक्राइब दोस्तों मेरी पिछली वीडियो को देखके में को काफी अच्छा रिस्पॉंस में आप लोगों का कहें देलते शुक्रिया और काफी डिमांड के कारण मैं लेके आए हूँ आज आपके लिए कुछ और नहीं चीज़ें जो आपको काफी लुभाएंगी और बहुत ही फ्रेंडली बजेट के अंदर आपका सारा काम अच्छे से हो जाएगा अब मैं आपको दिखाने जारों वाइफाइ रेंज उन मेरे पर्टिकुलर ग्राक के लिए जो चाते हैं कि बही कम बजेट के अंदर अच्छे कैमरा जोर अच्छी कॉलिटी में उनका काम हो आउस्टिंग के साथ बिना वाइरिंग के बिना किसी जंजट के लग सके वही सारे कैमरा आज एक नए वराइटी के साथ मैं लेकर आया हूं जैसे कि आप देखेंगे यह एक छोटा सा वाइफाइ कैमरा है आप इसको उल्टा करके भी लगा सकते हैं दिवार के उपर यहां खतने वाले केमराथ हमारे पास अविलिबल हैं जैसे की यह आप इस कैमरा को आप देखें तो यह पूरा पीछे तक गुमता है इस प्रकार यह पूरा गुमता है आप इसकी लेडी देखे तो रात को यह वाइट कलर की ओन हो जाती है जिस IP 66 या 67 नहीं है इस पर पानी गिरेगा तो ये खराब हो सकता है, मगर आप इसको दुकान के शेड के नीचे, माने चज़े के नीचे, बैलकिनी के चज़े के नीचे अराम से लगा सकते हैं, कम वैल्यू के अंदर ये बहुत अच्छा प्रोड़क्ट है इसकी जो वैल्यू है ये 1500 उपीस का ये आप हमारी वेबसाइट से भी ले सकते हैं telecap.in से वहाँ पे जाके आपको एक एक चीज़ इसकी सारी जो quality की वीडियो है वीडियो का link भी आपको available रहेगा आप देखके easily purchase कर सकते हैं इसी प्रकार मेरे कहीं भाई मेरे से पूछते हैं कि सर मेरी दुकान सबजी की है, कि सर मेरी दुकान पानवाली है मेरा कहने वाला पानवाले की दुकान हो गई जैसे की, या फिर मेरे से कहीं लोग ऐसे कहते हैं कि सर हम तो रेडि लगाते हैं, अब रेडि पे हम आप इजिली अपने मुबाइल के होट स्पोट से उस कैमरे को अटाच करके अराम से अपने मुबाइल की अप्लिकेशन पर घर बैटे भी देख सकते हैं और इन कैमरा की जादा हाई रेंज वाल्यू नहीं है अब वो सबजी के ठेले के लिए यहां फिर पानवले के दुकान क के लिए आया है मेरे पास बल्ब शेप में कैमरा यह बल्ब की तरह उपर लग जाता है आप बल्ब तो लगाते ही है और यह इसका जो लेंस है यह फिश आई फॉर्म में है माने अगर हमारी छोटी सी दुकान है या छोटी सी रेडी है या फिर कोई भी एक स्टॉल है वो प चीज को फिगर आउट कर सकते है कि कहां पर क्या हुआ बहुत बढ़िया कैमरा है सर यह इसकी डिमांड बहुत थी मेरे पास भी सो थैंक यू आपने यह भी कवर की अब इसी के अंदर कुछ लोगों की यह भी मेरे को डिमांड आती है कि सर हमार को गोलाई में नहीं देखन कि इसको मुबाइल पर कैसे अप्लिकेशन पर आउन करना है या वाइफाई पर कैसे ओन करना है उसके लिए पूरी गाइड़ वीडियो है हमारे पास अगर आपको वीडियो नहीं समझ आता तो मैं आपकी सेवा में हाजर हूँ आप मुझे कॉल करें मैं आपको पर्डिक्ल का होल्डर है जो नॉर्मल बल्ब होल्डर होता है इस पर अपने नेगेटिव पॉजिटिव वाइर दाला इसको लगा दिया उपर बल्ब को इससे फिट कर दिया और ये कैमरा आपका ओन हो जाता है इसी परकार से दुकानों के लिए या फैक्टरीज के लिए आप लगा सकते हैं फिशाई कैमरा हमने चार कैमरा लगा लिए आसपास अब चार कैमरों का काम क्या है कोई लेफ्ट से देख रहा है कोई राइट से देख रहा है कोई सेंटर यह रोटी की तरह पतला सा होता है, इसको आप सेंटर में उपर दिवार पे लगा देंगे, आप जैसी इसको दिवार पे लगा देंगे तो गोलाई में पूरी दुकान, माने पूरी दुकान कवर करेगा, एक हाइट के हिसाब से लगाना है और उसी हिसाब से इसकी पूरी कव फिर प्र हमारे पस कुछ camera ऐसे हैं जो लोग कहते है hidden cameras तो अब लोग नहीं प्रमोट करते यह चोटा सा camera आप इस वही सारी इसके अंदर सुविदाय हैं मोबाइल अप पे चलेगा तू मेगा पिक्सल की नहीं इसकी 1.3 मेगा पिक्सल की पिच्छो कॉलिटी रहेगी यह लेफ्ट राइट नहीं रहेगा लेफ्ट राइट उपर नीचे नहीं आप इसको अपनी अप्लिकेशन से मूफ कर सकत अब मेरे कहीं भाहियों ने मिरसे बूचा सवर मारको ना जैसे कुछ टाक्सी ड्राइवर्स का भी मुझे पीछे मैसेज आया उन्होंने मेरको बोला सवर हमारको गाडी में कोई कैमरा लगाना है और यह जो डैश कैम होते हैं इनकी कॉस्टिंग बहुत जादा है डैश कैम यूएस्बी हब जो गाडी का है उस पर यूएस्बी हब पे अटाच हो जाएगा मेमरी काड इसके अंदर 32GB का आ जाएगा आपके पीछे जो आपके गराहक बैटे है यह आपको अपनी गाडी में कुछ जैसे बच्चों को स्कूल छोडने के लिए ड्राइवर्स भी जाते अपने बच्चों को लाइव देख सकते हैं बच्चों की सेक्यरोटी के लिए बिल्कुल बिल्कुल और साथ ही साथ लेट से अब इसी में कई लोग मेंसे पूछते हैं सर जब गाडी ओफ होती है तो कैमरा भी तो ऑफ हो जाएगा सर देखे जब गाडी ओफ होईगी पाव कैमरा ओफ होईगा बट उस चीज़ का भी सल्यूशन है पावर बैंक आप चाहें तो पावर बैंक का जो तार है पावर बैंक की जो उसको पावर देने वाली तार है वो गाडी की यूसबी से लगा दीजिए और इसको पावर बैंक से लगा दीजिए अब काडी अगर तीन UPS लगे होते हैं, UPS के साथ CPUs लगे होते हैं, CPU में डाल दीजे, Laptop में डाल दीजे, Wherever you feel comfortable with the USB, इसको पावर राजेगा और या आपका कैमरा अन हो जाएगा, और लोग कहते हैं कि हमार को और भी चोटे कैमरे चाहिए, तो देखें सर्थ, ये बड़े चोटे-चोटे हमारे पास मॉडल्स हैं, हमारे पास कुल मिलाके 20-25 मॉडल्स हैं, ये कैमरा इस प्रकार स्टैंड पे लग जाता है, sorry, ये, इस प्रकार स्टैंड पे लग जाता है, मॉबाइल अप्लिकेशन पे भी चलेगा, 32GB मेमरी कार्ट भी सपोर्ट करेगा और इनकी जो प्राइज रेंज हैं बहुत कम हैं, प्राइज रेंज मैं भी आपसे आगे डिसकर्स करूँआ, एक ये निया कैमरा आया है, sir, very easy to install, ये भी पूरा गुमता है, हमने इसका कोई मॉडल तो नहीं रखा है, बगर हमार से खरीदने वाले जो गाउं-गाउं से लोग आते हैं, वो कहते हैं, आल-उट वाला मॉडल दे दो, कारण यह है, इसकी भी डिमांड बहुत है, इसकी शेप ऐसी है, हम OEMs है, और Importers है, हम लोग मॉडल नहीं देते हैं, मॉडल आप लोग देते हैं, जो Resellers है, इसको बहुत easy है, इसका installation, इसलिए इसकी बिक्री बहुत ज़ादा है, Simply आप इसको plug कर देंगे, camera on हो जाएगा, mobile application पर इसको download कर लेंगे, और आपका camera on है, simultaneously you can do this left, right, up, down, बोलना, सुनना, यह सारे features इस camera के अंदर है, अलग-अलग जबाओं पर यह camera बहुत अच्छे से, कामियाबी से चल रहा है, 4G camera, जिसकी बहुत अच्छी डिमांड है, इसमें लोग मेर को बोलते हैं, ज़र हमार को ऐसे cameras चाहिए, जिसके अंदर हमार को कोई internet की सुविदाना देनी पड़े, हाँ, जहां पर आपके signals अच्छे आ रहे है, mobile के, तो इस camera के अंदर आप SIM card दाल देंगे, रात को यह camera color view में आएगा, इसको आप power दे देंगे, same features, mobile application, और easily outdoor, इसकी IP66 है, पानी से इसको कोई problem नहीं आएगी, इसके connectors भी है, connectors को आप cover कर देंगे, cover box के अंदर आते हैं, और आपका camera अन हो जाएगा, अब मैं आपको ले चलता हूँ, कुछ ऐसे similar cameras पे, जो दिखते सेम है, मगर उनका काम अलग है, online जब आप जाएंगे, तो आप कहेंगे के बही, camera की shape और look तो सेम है, मगर price क्यों अलग है, यह देखें सर, यह दोनो cameras एक जैसे दिखते हैं, इनके boxes भी एक जैसे, मगर इनके prices में क्यों फरक है, सर, यह camera जो है, यह IC cam application पे चलता है, और यह camera आपके normal NVR पे, माने network video recorder पे, जिस पे आप IP cameras चलाते हैं, उस पे भी यह camera चल जाएगा, माने आप अपने mobile से, NVR के through भी और mobile से भी इसको left, right, up, down कर सकते हैं, यह वाला camera सिर्फ mobile app पे चलेगा, यह stand alone camera है, land cable जो इसमें दे रखी है, इसकी land cable इस कारण दे रखी है, कि अगर कहीं यदी, आपके Wi-Fi signals नहीं पहुच रहे proper, एक या दो ही signal पहुच रहा है, तो आप वहां से router से तार कीच के इसमें डाल देंगे, और यह Wi-Fi पकड़ लेगा, और इसी बात पर मैं आपको सबको यह बताना चाहूँगा, जब भी आप Wi-Fi cameras लगाते हैं, कहीं लोग मेंट से सवाल करते हैं, सर हमार को तो पता ही नहीं लगता कि सिगनल आ रहा है नहीं आ रहा है, Wi-Fi का camera से कैसे test करें, इस वेरी एजी, आप अपने mobile को अपने normal Wi-Fi से connect कीजिए, और walk कीजिए, walk करते हुए देखिए कि आपके Wi-Fi सिगनल कहां तक पूरे आ रहे हैं, जहां तक दो आ रहे हैं, वहीं तक camera लगाई है, थर्ड वाले पर मत लगाई है, क्योंकि यूज्वली जैती one signal रह जाता है, आपके mobile पर भी Wi-Fi का, तो आप simultaneously कोई buffering proper होती नहीं है, वीडियो की भी, तो the camera needs the full Wi-Fi connectivity, इस बात का आप ध्यान रखें, कभी भी Wi-Fi camera लगाना है, अपना mobile phone से Wi-Fi को attach कीजिए, थोड़ा walk कीजिए, और देखिए कितनी दूर तक signal आ रहे हैं, उसी location पे camera लगाई है, अगर वहाँ signal नहीं आ रहें, तो वहाँ पे Wi-Fi router का आपको एक solution करना पड़ेगा, वो भी बड़ा easy है, current Wi-Fi router से land cat6 cable आप खीचिए, और उसके आगे एक और router लगा दीजिए, वहाँ पे signal अपने आप आजएगा, आपको कोई extender के लिए पैसे नहीं खर्चने, 800-900 रुपे का router आता है, बड़ी सारी companies का आता है, जो warranty में दे रहे हैं, आप उनसे ले सकते हैं, अब सर, रात को picture quality के अंदर हमार को heavy camera, ये 5 megapixel है, left, right, up, down, ये इसकी white lights है, इस पे दो models आते हैं, दोनों ही same models है, और इसी के अंदर अब एक latest new model आया है, जो की बड़ी-बड़ी companies के पास भी है, मैं brand name नहीं लेना चाहूँगा, अगर आप online search करेंगे, तो आपको दिख जाएगा, दिखें सर, ये भी सारे features हैं, outdoor है, left, right, up, down, बुलना, सुनना, और रात को color दिखाता है, कुछ लोग क्योंकि ये भी चाहते कि अगर वो पैसा खर्च रहें, तो उन्हें चीज थोड़ी और सुन्दर भी दिखें, कि उनके घर की शोबा बड़ी रहे, या उनके office की शोबा बड़ी रहे, कुछ लोग इन चीजों पे भी बहुत focus करते हैं, आप ये camera बहुत अराम स लगा सकते हैं, Wi-Fi camera है, अभी पीछे में को मतुरा से एक inquiry थी, उस inquiry में मेरे से पूछा गया था, कि सर मेरे को मेरा 1000 गच का मकान है, उस मकान के अंदर में को सिरफ अपने gate कवर कर रहे हैं, तो आम में को जड़ा प्राइज बताईए कि ये wide cameras कितने होते हैं, मैंने का देख आपको महंगा पड़ेगा, और उसके अंदर आपके घर की आपके दुकान की या फैक्टरी की सुंदरता भी खड़ाब होती है, क्योंकि वायर ओपन जाती है, इंटरनली तो तभी जाती है, जब माकान या फैक्टरी बन रही होती है, पी ओपी के अंदर, तो आप wireless cameras लगा इससे अच्छे और बढ़िया क्वालिटी में, चीप क्वालिटी में, मतलब चीप का मतलब यह नहीं कि बहुत ही गंदे वाले camera, मतलब money wise cheap, कि आपके जहां पे for an example, 10,000, 12,000 लगने, वहीं पे ये काम आपका 6-5,000 पे के अंदर भी हो सकता है, और वही picture quality, और बेटर audio, बे दिखातो एक सर ये वाला camera, आउटडोर के अंदर, without 4G sim card, normal wifi camera, यह बाहर लगा दीजिए, रात को एक color भी दिखाता है, और बहुत अच्छी picture quality है, जन्वन 2 megapixel, जो मैंने इससे पहले model दिखाते हैं, वो 5 megapixel के हैं, मतलब हमारे पास दो तरह के हैं, 2 और 5, इनके बीच का ज पाई भी बूला जाता है, ये सारे same models है, ये camera सर, school buses के लिए सर, अभी में पापीछे कुछ inquiry आई थी, जिनमें उन्होंने में को बोला था के सर, हमारे school buses के अंदर कैसे camera लगाए जाए, सर, ये 4G sim card based fixed dome camera है, आप school bus के अंदर एक camera लगा देंगे, sim card डाल देंगे, इसे power दे तो school bus live updates आपको आपके phone पे आते रहेंगे, इस परकार के अब मेरे पास 25 से जादा models है, जो आपको आपके use के हिसाब से, आपके budget के हिसाब से, या आपकी location के हिसाब से, आप easily लगा सकते हैं, जो की अब available है, telecap.in, मेरी website पे और मेरी दुकान पे, आप जब चाहें आ सकते ह यह सर, solar camera, यह camera आप बहुत जगों पे use कर सकते हैं, माने जहां पे बिजली नहीं है, अब बिजली नहीं है, जहां पे बिजली का साधन ही नहीं है, तो वहां पे आपको दिक्कते आती है, कि भई, हम camera लगाएं कैसे, और अगर लगा भी दें, तो उसको mobile पे कैसे देखें, सर, इस camera के अंदर बहुत सारे features है, PIR sensor भी है, कि कोई आता जाता है, तो यह detect करके आपको message बेजता है, notification बेजता है, कि कोई आया है, कुछ हो रहा है, किट्टा करके आप अपनी mobile app खोले और check करें, solar panel से यह attach हो जाता है, solar panel के अंदर आप देख रहे हैं, कि कितनी यहां पे एक मोटी सी जगा बनी हुई है, बडी सी, इसके अंदर lithium-ion battery लगी हुई है, आप one time solar panel को charge करेंगे, और लगाने के बाद इसको अराम से 3-4 महने के लिए भूल जाएगे, अभी मैं आपको on करके दिखाता हूँ, यहां पीछे बटन है, मैं जैसी camera को on करता हूँ, तो आपक करती ही दिखेगी, यह red color की light यह बताती है, कि अभी इसके अंदर SIM card नहीं दला हुआ, आप जैसी SIM card दाल देंगे, तो इसकी light yellow color की हो जाएगी, yellow color का होने का मतलब के camera आपका online है, आपका device online है, और अभी इस solar से ही चल रहा, आप देख सकते हैं, कि इसके अंदर मैंने कोई wire नहीं लगा रहा की, कोई adapter नहीं लगा रहा, और यह camera की अंदर जो memory card है, यह approximately 128 GB support करता है, जो आपको 15 से 16 दिन की recording देता है, यह camera का मैं आपको price बताओं, तो यह है 6800 रुपे का, 6800, इसी परकार bus वाले camera की बात करें, तो यह camera है 8500 रुपे का, इसी परकार एक indoor camera की बात कर यह camera है 1500 रुपे का, अब थोड़ी सी हम range को low करते हैं, मेरे उन भाईयों के लिए जो चाहते हैं कि कम range के अंदर उनका अच्छा काम हो जाए, यह वाला camera, इसका box इस परकार होता है, mother and son camera, यह camera आता है 700 रुपे का, इसी तरह आगर हम आगे ले चने, यह वाला camera, जो मैंने आपको बता है ता stand पे लग जाता है, यह camera आता है 800 रुपे का, अब आगे चलते हैं, इसी प्रकार यह वाला camera, जो plug and play होता है, यह है 1600 रुपे का, मेरे पास camera की range, prices बहुत कुछ है, आप website पे जाए, telecap.in पे, या फिर मुझे WhatsApp पे संपर करें, मैं मेरे लिए यह समझना भी ज़रूरी है, कि आखिर आपको camera क्यों चाहिए और कहां लगाना है, तो मैं आपको अच्छे से guide करता हूँगा, कि कौन सा camera आपके लिए सही रहेगा, बाकी गाईज एक disclaimer है, जो price है, वो up and down होते रहते हैं, जब आप संपर करें, जैसे इस समय December है, सपोज आप दो मीने बा सकते हैं, जो समान आपको चाहिए, कौन सा camera चाहिए, उनके नीचे warranty status रहता है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, तो बिल्कुल subscribe करें, बाकी जो भी आपको query हो, आप भाई साब की website पर जा सकते हैं, प्लस description में, बाकी details में टाल दूँगा, बिल्कुल description में जाएं और जीची से हिसाब से आपकी जो query हैं, जो जो order करना है आपने, बिल्कुल best affordable range, cameras की इतनी range आपको और कहीं नहीं मिलेगी, लगबग इस समय भाई साब ने 25 से ज़्यादा cameras दिखा दी हैं, बाकी stay tuned guys, और अच्छी चीज़े आते रहेंगे, take care, जै हिन, जै मातादी, जै श जीवाँ